आपके पास lava yuva 3 है, yuva 3 pro है, कोई भी फ़ोन है, तो यहाँ पे आप डेट एंड टाइम की प्रॉब्लम को कैसे फिक्स कर सकते हैं, क्लॉक प्रॉब्लम को कैसे फिक्स कर सकते हैं। तो यहाँ पे आप स्क्रॉल करेंगे, क्लॉक के ऑप्शन पे जाएंगे, यहाँ पे आपको क्लॉक देखने को मिल जाएगा। बाय डिफ़ॉल्ट ये किसी भी ऑप्शन पे खुलता है तो आप यहाँ पे क्लॉक को सेलेक्ट कर लेंगे। क्लॉक कुछ इस टाइप से दिखता है आपका। तो आपको क्या करना है, जो आपका जोन अगर गलत दिखा रहा है टाइम जोन, आपको इसके लिए जाना है थ्री डॉट डॉट पे, सेटिंग पे क्लिक कर लेना है और यहाँ से अपना टाइम जोन सेलेक्ट कर लेंगे। ठीक है, देख लेंगे टाइम जोन अगर यहाँ से प्रॉब्लम कर रहा है तो यहाँ पे आप जाएंगे सेटिंग पे। सेटिंग पे जाने के बाद स्क्रॉल करेंगे और यहाँ पे आपको सिस्टम के ऑप्शन पे जाना है, डेट एंड टाइम के ऑप्शन पे जाना है, ऑटोमेटिक डेट एंड टाइम के ऑप्शन को ऑन कर देंगे। ठीक है, ये जो टाइम जोन है वो आपका ठीक हो जाएगा। दूसरी बात क्या होती है कि आप क्लॉक के ऑप्शन पे जब रहते हैं ना, तो यहाँ पे आपको क्लॉक का स्टाइल चेंज करना होता है। स्टाइल पे जाएंगे, एनालॉग वाला सेट करना है या डिजिटल वाला, ये आप देख लेंगे। तो मैं डिजिटल आपको रेकमेंड करूँगी। और डिस्प्ले विद टाइम सेकंड इसे ऑन कर देंगे तो यहाँ पे जो क्लॉक है आपका सेकंड के साथ दिखाएगा। ठीक है, इसके बाद बैक करके आप सेटिंग पे जाएंगे थ्री डॉट पे और यहाँ पे Automatic home clock को ऑन कर देंगे। इसे ऑन करने से फ़ायदा ये होता है कि जब भी आप कहीं मूव ऑन करते हैं कहीं पे भी, तो जहाँ पे आप रहते हैं वहाँ का टाइम जोन दिखाता है आपकी स्क्रीन पे, different time zone. Time zone यहाँ से आप चेंज कर लेंगे अगर कहीं और का है। वैसे तो ऑटोमेटिक कैसे सेट करना है टाइम जोन वो तो मैंने आपको बता ही दिया, बस ये ऑटोमेटिक वो ऑप्शन को ऑन रखेंगे ना तो आप कहीं पे भी मूव करेंगे वहाँ का क्लॉक दिखाएगा आपको। यहाँ से भी जाके आप कर सकते हैं। तो ये दोनों ऑप्शन आपके हमेशा ऑन रहने चाहिए, तो कभी भी आपको टाइम जोन की दिक्कत नहीं आएगी या फिर डेट एंड टाइम की प्रॉब्लम नहीं आएगी। और एक चीज़ और लास्ट की, आप इस वाले ऑप्शन को यूज़ प्रोवाइड नेटवर्क टाइम पे क्लिक कर लेंगे तो आपका डेट एंड टाइम की प्रॉब्लम आती ही नहीं है। यहाँ से ये चेंज हो गया, बैक कर लेंगे और यहाँ पे आप देख सकते हैं सेकंड के साथ यहाँ पे क्लॉक शो कर रहा है। और इसके बाद यहाँ पे बैक कर लेंगे। बैक करने के बाद यहाँ पे अगर क्लॉक यहाँ पे आपको ऐड ऑन करनी है, रिमूव करनी है, रिमूव करने के लिए आप इस पर क्लिक कर लेंगे। ऐड ऑन करने के लिए विजेट पे जाएंगे, क्लॉक के ऑप्शन पे जाएंगे। अब यहाँ पे स्टाइल चेंज कर लेंगे क्लॉक का कैसा रखना है, जैसे एनालॉग रखना है तो एनालॉग रख के अब यहाँ पे कोई भी चूज़ कर लेंगे। ऐसे करके ये सेट हो गया। साइज़ को छोटा बड़ा कर लेंगे।
और अब रही बात Dual Clock की, Dual Clock आपका शो नहीं कर रहा है तो वो कैसे आप सेट कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम इसको रिमूव करेंगे, स्क्रीन पे टच एंड होल्ड करके रखेंगे, विजिट के ऑप्शन पे जाएंगे, क्लॉक पे जाएंगे, यहाँ पे आपको Dual Clock देखने को मिल जाएगा बॉटम में। आप इस पर क्लिक करके इसको लाके छोड़ देंगे। अब इसको ये वाला स्टाइल चाहिए या ट्रांसपेरेंट चाहिए ये देख लेंगे। तो मैं यहाँ पे ट्रांसपेरेंट कर लूँगी। ट्रांसपेरेंट में कुछ इस टाइप से आ जाएगा। इसको थोड़ा सा छोटा कर लूँगी मैं ताकि जो दूसरी क्लॉक है वो भी आपकी स्क्रीन पे आ जाए। पेन के ऑप्शन पे क्लिक करना है। होम क्लॉक आपका सेट हो चुका है। अब यहाँ पे आप जाएंगे क्लॉक पे, क्लॉक पे आप प्लस के ऑप्शन पे जाएंगे और यहाँ पे सर्च मार लेंगे कि आपको दूसरा क्लॉक कहाँ का चाहिए। तो जैसे कि मैं यहाँ पे लिख लेती हूँ दुबई, फॉर एग्जांपल सर्च मार लिया, दुबई में कहाँ का, United Arab of Emirates select कर लिया। ठीक है, कोई और क्लॉक आपका एड ऑन है उसको आप रिमूव कर लेंगे यहाँ से और इसको आप ऊपर नीचे शिफ्ट कर सकते हैं। तो ये अभी शिफ्ट होने में थोड़ी प्रॉब्लम कर रहा है, अदरवाइज़ ये ऊपर नीचे हो जाता है इजीली और डिलीट हो जाता है, यहाँ से देख सकते हैं। इसके बाद बैक कर लेंगे ना, तो देख सकते हैं एक आपके होम का क्लॉक और एक आपके दुबई का क्लॉक सेट हो चुका है। यहाँ पे इसके साइज़ को आप ऐसे करके चेंज कर सकते हैं। अब ये चीज़ आपके लॉक स्क्रीन पे शो नहीं करती है, होम स्क्रीन पे सिर्फ शो करती है। तो इस टाइप से आप फुल सेटिंग कर लेंगे क्लॉक की। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।